उत्तराखंड का एक ऐसा मंदिर जिसके बारे में बताया जाता है कि इस मंदिर में मौजूद माता की मूर्ती दिन में तीन बार अपना रूप बदलती है। जी हां, हम बात कर रहे हैं, उत्तराखंड के श्रीनगर से थोड़ी दूरी पर स्थित माधारी देवी मंदिर की, कहा जाता है कि मंदिर में स्थापित मा की मूर्ती सुबह एक कन्या, दोपहर में युवती और शाम को एक बूढी महिला की तरह दिखाई देती है, यह मंदिर कै देवी काली को समर्पित है, इसके साथ ही माधारी देवी उत्तराखंड के चारधाम की रक्षा भी करती हैं, इस मंदिर में देवी की मूर्ती का सिर्फ उपड़ी भाग सिर्स्थित है, एवं निच भाग काली मठ में स्थित मा मैठाना नाम से प्रसिध है, कहा जाता है जब मा धारी देवी के भाईयों ने सिर उनके शरीर से अलग कर दिया और उनके शरीर और सिर को नदी में बहा दिया। मा धारी देवी का सिर नदी में बहते हुए धारी गाव तक पहुँचा, जहां पर एक व्यक्ती ने उन्हें देखा, वह व्यक्ती उन्हें बचाना चाहता था, लेकिन नदी का बहाव बहुत होने के कारण, वह हिम्मत नहीं कर पा रहा था, तब अचानक सिर से आवाज आई, तू घबरा मत तू मुझे यहां से बचा, और मैं विश्वास दिलाती हूँ कि तू जहां पैर रखेगा, मैं वहाँ पे तेरे लिए सीड़ी बना दूंगी, कहा जाता है कि कुछ समय पहले यह सीड़िया यहां पर दिखाई देती थी, और तब ही से मा धारी देवी यहां स थापित है